हलो फ्रेंड्स अस्तलाम ओलेकूम विल्कम बेक टू मैं चैनल तम्मोस किचन कैसे हैं आप सब उम्मीद है आप सब खेरियत से होंगे अज फिर एक नई रेसिपी शेयर करूँगी मैं आप सभी के साथ रेसिपी स्टाट करने से पहले एक चोटी सी रिक्वेस्ट फ्रेंड्स आपको अगर रेसिप अच्छी लगे तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिये और आज मैं शेयर करूँगी स्पाइसी वेज टोस्ट स्पाइसी वेज टोस्ट बनाने के लिए लिए यहाँ पर में चार ब्रेट की स्लाइस वन टेबल स्पून लिए चिली फ्लेक्स हाफ टी स्पून लिए में हल्दी पाउडर और नमक लिए में हाफ टी स्पून से जरा सा ज़ादा नमक आप अपने टेस्ट के कोडिंग दा लिए 100 ग्राम लिए में बेसन यहाँ पर आदा टमाटर में बारिक चॉप की हूँ अगर आपका चोटा टमाटर है तो एक लिजिये और यहाँ पर बीन्स लीई हुमें 3-4 और बारिक चॉप की हूँ गाजर लीई में आदा और इसे बी बारिक चॉप की हूँ एक प्यास चोटी साइज की लेकर बारिक चॉप की हूँ और हरी धनिया की पत्ती जरा सी डाल रही हूँ बेसन और ब्रेट का ये बहुत ही तेस्टी और हिल्दी नास्टा है आप इसे टिफिन में दीजिए बच्चों के चाए नास्टे में खाईए और इसमें हम बेसन में डाल रहे हैं चिली फ्लेक, सल्दी पाउडर और नमक हम इसे पहले अच्चे से मिला लेंगे और इसमें हम डालेंगे बारिक चॉप कीवी, सबजियां सबजियों को एकदम बारिक चॉप करकर ही डालिए प्रेंट्स आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज अपने दोस्तों से जरूर शेयर करिए अपने रिष्टेदारों से शेयर करिए कॉमेंट करिए, लाइक करिए सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे ज़र रेड कलर कर सब्सक्राइब होला बटनें उसे प्रेस कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करिए और इसमें हम आप वेजिटेबल्स अड़ किये है मैं प्याज थोड़ी सी जादा हो रही है इसलिए मैं प्याज थोड़ी बचा कर रखी हूँ जादी प्याज नहीं डालेंगे छोटी साइज के एक मैं प्याज लेकर बारिक चॉप की थी और थोड़ी सी निकाल कर रखी हूँ इसे हम अच्छे से वेजिटेबल्स में बेसन को मिला लेंगे एक दम पहले अच्छे से मिला लीजिए और फिर पानी थोड़ा-थोड़ा करकर ऐड़ करिए अब इसमें मैं डाल रहे हूँ आदा बहुल पानी आदा बहुल पानी डालकर हम consistency चेक करेंगे जादा थीक नहीं रखना है और जादा पतला भी नहीं रखना है हमें हम थोड़ा थोड़ा करकर पानी इसलिए आड़ कर रहे हैं आटे में कोई लम्स ना हो और एकदम से सॉफ्ट बनाए हैं हमने आटा हमारा बैटर एकदम सॉफ्ट है हमने आदा बाउल पानी डाले हैं आब अच्छे से मिला लेंगे और आप हम चेक करेंगे हमारा बैटर अभी ठीक है अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी तीन से चाथ टेबल स्पून जितना मैं पाने आड़ की हूँ इसमें और आप देखते हैं हमारे बैटर की कंसिस्टनसी एकदम परफेक्ट बना है अभी थोड़ा थोड़ा कर पाने आड़ करिए और चेक करिए आप वेजटोस बनाने के लिए नॉन स्टिक के पैन का इस्तमाल करिए ओईल कम लगता है और बनता भी बहुत अच्छा है इसमें अब एक ब्रेड लेकर हम डालेंगे बैटर में अच्छे से डीप करेंगे एकदम अच्छे से मिला लीजिए और फिर उठाकर रख दीजिए इसे पैन पे फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे मीडियम फ्लेम पे इसे हम पकाएंगे और दो ही ब्रेड की स्लाइस रखूंगी में ज़्यादा नहीं बेट पाएगा पैन में अब ज़रा सा उपर से रख दूँगी में आप एक बार वेस्टोस बनाकर ज़रूर ट्राइ करिए इंशालला आपको इसका टेस्ट बहुत पसंद आएगा दो से तीन मिनट देंगे एक साइड को और दो से तीन मिनट दुसरी साइड को इसे हम ब्राउन फ्राइ करेंगे ज़्यादे तिल का इस्तमाल नहीं करना है थोड़ा थोड़ा चम्मा से प्रेस कर दीजिए और यह हमारे दो टोस्ट रेडी हो गए हैं अब इसे मैं डिश आउट कर देती हूं और दो ऐसे ही बना लूँगी रोज रोज वही नाश्टा खाकर आप हो गए हैं बोर तो बनाईए वेस्ट टोस्ट और इसका टेस्ट द मिलूंगे एक नई रेसिपी के साथ अपना ख्याल रखिए सेफ रहिए अल्ला हाफीज अपनी दुआओं में याद रखिएगा थैंक यू फर वाचिंग